नमस्कार आप देख रहे हैं दर्स निउज मैं हूँ आपके साथ रितेश सर्मा कुलकाता के आरजी कर मेडिकल कॉलेज को लेकर के जो हंगामा हो रहा है वो थमने का नाम नहीं ले रहा है लगातार जो है जो महिला डॉक्टर के साथ दुसकर्म हुआ है उसको लेकर के विरोध प्रदर्सन लगातार जारी है इसी बीच जो है बिहार में पुर्णिया के सांसद है पप्पु यादव उन्होंने इस मामले पर बड़ा बयान दिया है और आरजी कर मेडिकल कॉलेज में जो मिली भगत चल रही थी और जो सरयंत रच करके किस तरीके से महिला डॉक्टर की हत्या की गई और दुसकर्म किया गया उसके साथ उन सभी की पूल खोलते हुए नजर आ रहे हैं लेकिन इसी बीच कल पप्पु यादव ने एक बड़ा बयान दिया था डॉक्टर्स को लेकर के कि डॉक्टर्स जो है वो लगतार हरताल पर है लेकिन वही नीजी अस्पतालों की बात कर ले तो वहाँ पर लूट मची हुई है और वहाँ पर डॉक्टर्स हरताल नहीं दे हैं बलकि केवल सरकारी अस्पतालों में ही डॉक्टर हरताल पर बैठे हैं जिसको लेकर करके आये में ने आपत्ती भी जताई है और लोगसभा अध्यक्ष के पहास इसकी सिकायत भी की है पप्वयादप की सिकायत की है और उन्होंने कहा है कि कोई भी हमारे उपर अगर आरोप लगाता है हमला करता है तो आए में उसके खिलाफ लरेगा और जवाब देगा तो सबसे पहले आईयमे ने मोर्चा खुल दिया पप्पू यादब के खिलाफ और आईयमे ने एक लेटर जारी किया लेटर में आईयमे ने लिखा कि माननीय सांसर स्री पपू यादब जी ने कुलकाता आरजी कर मेडिकल कॉलेज में बिहार माननीय सांसर के टिपनी की घोर भर्षना करता है इसके साथ ही लिखा है आईयमे ने कि पुर्व में भी माननीय सांसर चिकित्सकों के प्रति ऐसा करते रहे हैं उनका कहना है कि उनके पडिवार में कई चिकित्सक हैं हमारा निवेदन है कि अपने घर के चिकित्सकों का भी उनके इस टिपनी पर वे विचार को प्रकट करें वे जब प्रतिनिधी हैं उनका चिकित्सकों के प्रति विरोध सर्विदित है अच्छा होता कि वे ऐसा बयान देने से पहले एक आइना सामने रख लेते तो एक बड़ी बात जो है आयमे के तरब से की गई है और इसका जवाब भी पपू यादब ने दिया है इस लेटर के जवाब में लिखा है कि आयमे बॉखलाए नहीं अपने जिम्मेदारी समझे वो बताए अगर कुलकाता की कुरूर घट्टा में उनकी डॉक्टर विरादरी के लोग सामिल होंगे तो वो क्या कदम उठाएंगे क्या र और लाइब आ करके उन्होंने कैप्सन में लिखा था कि अच्छे डॉक्टरों का दिल से सम्मान है लेकिन गलत करने वालों के खिलाफ आवाज उठाना कहां से गलत है आईए मैं कोब बताना चाहिए आज एक महत्तोपुर्ण विसेह पर आपसे बाचित करना चाहता था इस ले जो है पपुयादव लाइब आए और वो पूरा वर्णन कर रहे हैं उस घटना के बारे में जो कुलकाता में घटी है और इसके साथ ही साथ मधेपुरा और कई एक बिहार के अन्य जिले है जहां पर मेडिकल में जो यह आनियमित्ताय बरती जा रही है उसको लेकर के से यह महिला डॉक्टर जो है भेट चड़ गई उसके और उसके साथ दुसकर्म किया गया फिर हत्या कर दिया गया तो क्या कुछ मामला बताते हुए नजर आ रहे हैं पपुयादव आप भी सुनिए इस पूरे वीडियो में है जी नमस्कार पुणाम मैं हमीशा कहता रहा हूं कि प्रणाम बिहार सलाम बिहार नमो गुद्धाय जैदीन बिहार जोहार भी है कि मैं तीन मुद्वों पर एक बाद रखना चाहंगर सबसे पहले कलकत्ता बलतकार केस है एक लाख उनफतर हजार बलतकार अगले साल में निर्वया बलतकार के बाद 33 प्रसंद बलतकार की घतना बढ़ी है कि एक सत्ता बदली शकार आए लेकिन बेटियों का सारणिक सुषन बेटियों का समाजिक सुषन है हम नहीं है कि यह मनोवर्ती और प्रवर्ती कहां से हमारा सोशल मीडिया इंस्टाग्राम हमारा रहन सहन और लगातार इंडिविजल लाइफ और हमारे इकवाल का डर्ग हमारा सिस्टम जो संचानित करता है इस विवस्था को नेता पदा दिखाएं कि सब के सब हमां में नंगी लगभग जो भी सिस्टम मानिय मानिय संद्चनाओं को निर्मित करता है कि मैं शुरू करता हूं कि इस लोक्तंत्र की सबसे उची विवस्था कि विधाय पालिका लगातार अपने और अपने परिवार की मीजी जिन्दगी के लिए पैसे की हवस सारडिक भूक सबाब कबाब मनी यह जो हवस है इसको आप प्रोटेक्ट किये जन्ता को लगती है कि बलकार या पॉल देखना या चार लड़कियों के साथ सुना यह कोई गलत नहीं है याद कीजिए चार लड़कियों के साथ पत्यदार बीजेपी में रहे गुजरात वाले आपें दिखे थे लोगों ने कहा अपने मन से जब लड़कियां गई तो उसमें आपतिक है और उन्होंने भी कहा हर्दी पटेली कि हमें गट से दम है तो हम चार लड़की के साथ सोच सकते हैं और सबने एक्सेप्ट किया मेले बना दी उनके जाती के लोगों ने कहा कोई दिक्कत नहीं है मेले एंपी नैकेट आपन टीवी पर लड़कियों के साथ सत्तर बर्स पुछत्तर बर्स असी बर्स साथ बर्स पैसेट बर्स लड़कियों और और ओरतों के साथ योवन की चड़ते मधोज में फाये गए लेकिन हुआ कि अब जरना अंदाजा की कि सबको एमेल एंपी जलताने बना दिए हमारे जाती के लोग कहते हैं कि क्रिस्म जब रास लीला मचा रहे थे तो पप्वी आदब ने रास लीला मचा है तो क्या हो कि आनद लेने लिए कि तो यह जो समाज का भी एक्सेप्टेंस कि गलत चीजों को बढ़ावा दे लिए कि जाती के अधार पर मुल्याकन कि किस जाती ने बलादकार किया किस जाती की हुई कि जो जाती का बलादकार हुआ वो सरकों पर दो घंटा आये और जिस जाती के द्वारा हुआ वो घर में दुबर पर चुखे अपने जाती के प्रोटेक्शन में लग गए यहापर तु मौन होगे अपराद को जाती के अधार पर मुल्याकन करना और अपराद को जनता और नेताओं के द्वारा दल के द्वारा अस्थापित करना जनता भी अपने अपरादी को अस्थापित करती है बहुंड देती है और नेता तो अपरादी माप्याओं को ढूंडूं के लाकर के टिकर देने की तेयारी में है जिसके पास ज्यादा पैसा 40 क्रोर लो एंपी का टिकर दे दो आपके हां कोई गया नहीं कभी लादाने कभी संगस्थ नहीं किया और आपने hp bma लिया कि कि आप किस बात को ले करके पॉमेंट पास करते ह। कुछ लोग जो सोसल मीडिया पर जब कोई बात हम बोलते हैं तो आपके आँखी की पानी खतम हो गई जा मर गई आपकी जमीर मर गई हमारा कोई भी बात आप जड़ा उठा करके देखो सदन में सबसे पहले जितना वीडियो होगा मैं नेताओं की दोगलई तेगलई और दुस्तरी पर बात करता हूं और सबसे ज़्यादें नेता के बारे में हमारी बाचित होटी है तरब प्दाधिकारीों के बारे मेरी मेरी बा studying होटी है कि नेता और परज॥िकारी का फरस्थित्या क्या है कि हमको बचाऊ और इसको समझें ने मैं डॉक्टर्स के खिलाब कब बोलता हूं डॉक्टर्स ने आज चिथी लिखी है कि पपू यादब की मनोघृती और प्रविर्टी डॉक्टर्स के खिलाब पूर में भी और हमेसा रहा है कौन से अच्छे डॉक्टर के साथ समाने करते का ऐंकि कर गवं हम सिस्टम केखिएब करते चीराइब कर सिस्टम में डॉप्टरश भाहिए मैं आप से पूछना चाहूंगा पायलां यदि अच्छे नहीं हो प्रेक्ट नहीं होना चाहिए आपने कहा है कि डॉक्टर्स की सुरच्चा आम नागरिक की जिम्मेदारी क्या एक ड्रैवर की जिम्मेदारी किसकी है यह गारी का ड्रैवर सही नहीं होगा तो एक्सिडेंट हो जाएंगे सबसे बड़ी जिम्मेदारी तो मजदूर और किसान की है किसान को तो कुछ मिलता ही नहीं है वो तो लागत लगाता है मेहनत करता है और उसको उसके उपज में कुछ नहीं मिलता है किसी की भी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है इस देश में बचाना है तो किसान है और मजदूर छो जो मिनिमंघ को जीने के लिए उसे पैसा मेंगा उसके बाद बहुर्त में सब कुछ में अपनी जिन्दगी देता है उसकी बात नहीं होगी सब की जिम्मेशाएं ए डॉक्टर की भी जिम्मेशाएं जनाव कौन रोकता है नरण मोदी जी लालू यादा नितीश कुमार को भोड़तों आप भी रोग देते हैं है और हम आप से कभी उमीद तो किये नहीं आप जो आज इत्थी लिखे हैं मेरे खिलाब जब कि अजय जी से मेरी बाचित हुई मैंने कहा कि अच्छे डॉक्टर के लिए तो मैं हमेशा लड़ता हूं आप हमको एक बाद बताईए मैंने ट्वीट किया है कि सीवी आई जब इंक्वाइरी ले लिए कि सुप्रिम कोट मोनेट्रिंग कर रहे हैं हाई कोट मोनेट्रिंग कर रहा है फिर हर्टाल क्यों कि एक जब एक लाक उनक्तर अजा बलतकार हुए तो आपकी भागी दानी और भूमी का कहा है नहीं है जब डॉक्टर्स के तौरा नर्सेस और प्यसंट के साथ घटना होती है बलतकार की बात आती है थवचचचा नहीं कि यह घटना बलतकार से जएद है जिसको मैं कहता हूं कि ड्रक्स माफिया लगातार नकली दवाय को अस्पताल में लाकर नकली एक्सरें नकली अल्ट्रासॉल नकली सीटीएस के तो लाकर खराब करने की प्रविट्टी और उस अस्पताल के सुप्रिटेनेंट की मिली भग है पांच डॉक्टर दो ड्रग्स माफिया साथ एक सुप्रिटेनेंट आठ वह बेटी जो डॉक्टर थी लगातार बिरोज कर रही थी कि जो चीज हो रहा है जो नकली दवाई आप पार में अस्पताल के नाम पर सब कुछ बेज देते हैं मै सिगनीचर नहीं करूँगा और ना मैं इसको अपन कर दूँगा सीबी आई नहीं लगबाग अपने लक्स की बढ़ गया है और सर्मुच नहीं मोनेटिन कर रही है और लगबाग सरकारी अस्पतालों की स्थितिय ही है मदेपुरा में भी हुआ पुर्विया में भी एक डॉ पर कोई माई बात नहीं है कि सो पीटमेंट की मिली भहकच से लगब लुक्रिस्पन रशुपिंटर्ण की मिली बवगच से लगब और सेकरेट्री के मिली भाथ से लूटेड है बिहार में भी लगब याई इस्थितियों और तो मैं तो बात ही रात है कर रू here ौर उसके ब मारते मारते मार दिया बाद में होंगार को जबरदस्ती दारू पिला के पिला के पिला के तब जा करके का जो उसके साथ जाके बलतकार करें मरने के बाद वो भी नेटर आ गया है कि मैं देश की जनता और विहार की जनता बंगाल की जनता से कुछना चाहता हूँ कि एक ड्रक्ष बेचने वाले कौन लोग कि सिस्टम नेता डॉक्टर कि क्या इस इनसान है अच्छे डॉक्टर को अच्छे ग्रावर को अच्छे कि नेता को नेता कोगे कि सब को और आप हमें धंकी मत दीजिए हम आपके खीकर हो कि किसे धंकी से डरनेGUACE हम अर लोग नहीं हैं कि हम भरवान से डरे की नहीं करोना से डरे pagनेगा आपसे डरे हैं é कि क्यों आप सरकारी अस्पटाल बंग किये हुए हैं और जो लोग एमस में सदार अस्पटाल में आईजी एमस में या कहीं भी आप हैं आप नर्सी वह में कैसे काम कर रहें जाते हैं आपको मैं चैलेंज करता हूं सिस्टीवी आप अपना बताई आप जाकर कॉपरेशन कर र ओरेगा यह नेता वो पैसा देता है आप ते डड़ेगा यह सिस्टम जो मिलकर कर रुपता है पपु यादब ना मौट से ड़ता है ना आप जैसे इंसान विरोगी से ड़ता है एक स्पीकर लगान है क्या है कोड बंगए आप हम अपनी बाद कह रहे हैं हम किसी सिस्टम कि बाए में करें, किसी डॉक्टर का नम नहीं लिए, पर्टिकोलिया डॉक्तर की बात नहीं किये, आई-म-म की बात अंहीं किये, फिर आप से मेरी बाकचीत होने के बाद आपने चिक्नी निकाल दी, और आप करते हैं, अरे बाद देखना हैं नुट के जो महल बनाए हूए और बेटा बेटी को आप बड़ेबादी दिये वहां ज्रक्स के पैसे से, डबाई के पैसे से, मालिक के पैसे से, सर्म नहीं होता है, दूस्रों के पैसे पर बिदेज आते हैं, मकाम करिगते हैं, आयना दिखाते हैं, माँ भारत का जंड है जंड, जब तक भी आपकी जंता को बचाने नहीं चैन से नहीं बेटेंगे लेकिन अच्छे डॉक्टर की इज़त भी करेंगे और उसके लड़ेंगे भी हम डॉक्टर के खिराब नहीं है हम सिस्टम के खिराब अब लड़िए चलिये जहां चलना हो लेकिन हमारी आवाज नहीं लबेगी सदर अस्पताल एम्स को बंग करिए नर्सिं हॉम में साइट पेसंट बुला के लुटिए करोड़ों अरब पती बनिए बिना डॉक्टर के पेतलों भी खोलिए अल्टासों सेटी एस के नमाराई में करोड़ों कमाईए मैंना में तीन बार बुला के फिर्श लीजिए कौन ज़रूर है होगी रडाई बंद करेंगे आप बारा अर्मी को मार दिए किस्पत इंसदों के मुकद मार गई था आप तोरेंगे ठीक आप बंद करेंगे ठीक पब्लीक यदि अपनी बात को लेके रोड़ पर मैठेगा तो जेल में बंद कर दो पप्पू या रड़ कोरोना में जेल में बंद कर दो यदि हम अबाब इटाएंगे तो जेल में बंद कर दो और आप यदि 13-14 प्रिसेंट को मार दिए हतार करके कौन सा देश इस तरह का हतार करता है इसलिए हमें ड़राने की हिम्मत मत करिएगा यह मेरा अगरा है हम हमेंसा मौत का कफ़न बान के चलते हैं और हमें कोई सौक नहीं आ है हम आप से भौन माँने नहीं गए थे जो अच्छे डॉक्टर होंगे वो पपुया को बेटे और भाई के तरह मानें है और जो लुटेरे डॉक्टर होंगे वो नहीं मानें है उस काड़े भोट भी नहीं चाहिए ना किसी माप्या का भोट चाहिए ना किसी दादा का ना किसी पैसे वाले का इसके खिराब जनग है, अपरादी माप्याओं के खिराब जनग है, रहेगा, हमें नहीं बना ही इस्सा, यह आग्रा है हाँ जोटा हूं मैं डॉक्टर के खिराब नहीं हूँ, मैं अच्छे डॉक्टर को इजद करता हूं, वो अच्छे इंसान है, कोई भगवान नहीं होता है, लेने वाला, देने वाला सिर्भवान होता है, इसलिए आग रहा है, कि हताँ वापस ले, सर्वोच ज्यारब, उने त्वी कर रहा है, डॉक्टर इंवाब है इसमें, माप्या है, बेकी को डॉक्टर होने मा रहा है, हम, यदि हमारे किसी विचारों से ठेज पहुंची हो, तो मैं ब्रक्तिकर तोर पर, किसी के नीजी हमले नहीं है, मैं आपका सम्मान करता हूं, लेकिन हमको ड़राइए नहीं, दूसरी तरफ, लगातार अफ्राव, हाधिपुर में ब गुंड़ा, तेरा गुंड़ा महाकमा गांदी, दो साथ पहले धोनों आदमी थे, सारे अपरावी मापिया को लाते हैं और MLMP कर्तिकर देते हैं, बिना अपरावी मापिया के तो आपका धली में चलता है, ब्रोंकार, कोई का ता, आपका जाती, कोई का ता, आपका जाती, अरे बिजय वावु मारिये ने जिजजात का गोली मारी अफ़ादी को, खतम करिये ना, बलतकारी का कोई जात नहीं होता कर मैंने मजपटपुर ने कहा, जाते देया ते एक लाख रुप्या पपुया जबने मज़द कर दी, क्यों नहीं गए, जात चमार जाती की बेटी का बलतकार हुआ तो आप दुस्रे जात के लोग नहीं गए, जादब घीवना बिभांग हो गया तो जाधब जी के लोग नहीं। हम पो न चमार जी है, न पसमाधी, न मुसर जी, न राटपुत जी, न जात जी, हमको वैसे काली सुनते हैं डंगला का वेगन बने में क्योंकि जाती धर्म करने नहीं आता है और आप लोग एक दूसरे को गाली देने में बिहार को बर्बाद कर रहे हैं और सारे गुंडे को आप अपने ऑफिस में करेस्परिकर्मा कर बारे हैं कि सारे बादुमाप्या में आप और आपका पना निकारी नुमर्ब है ये पूर में कौन है कलसेंतेजी किसको दिय कई राजकुमार कौन है क्योंध थे प्रे法 का निग्व मेंêts 2009 में चोगा में ये आप उस लाजकुमार को ले आए कल्चेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटें पर देश रख रहा संटनशी के लिए एक से देश परती सर्थ, ये लेता हाग परती सर्थ, हजार करोर के पूल में इसको मेनेगा सौ करोर, कौन स्टेकर्ट्री है पीजेश के, क्यों बजा रही है कोई सर्कार, और पूल पे पूल टूटा जा रहा है, कौन है ये सिग्रा, ल घ्रता प्रॉपी पर दोनों पैसा लेता है, कहिये परादी कौन, आप उंको बताईए, क्यों 8%? 50% क्यों नहीं? कौन है ये रोलिक बाला रात्खुमार? किसने राया? कौन सारे परादी को ठीकडारी दे रहा है? सारे परादी को नमना करेंगे हम आने वाले समय में, कहां क तो नहीं कि जाटा दीदी की जांच नहीं होगी किसी को नहीं चोरे में सब मिलके के पैसा लिया है और विपक्स के मुहदे जी जाये ट्विट से नहीं काम चलेगा सरक पर जाये सो एमेले ने छोड़िये 25 एमेले फप्पु या रख को होता ना सत्ता को खार के भरबाद कर देखे या तो हम रहते या तो सत्ता रहती सो एमेले के बाद अकाद नहों तो चुन्लू भर पानी में ढूपके मचा ये हिंब बत रही है भयाद बचाने की कोई महात्मा गांधी बंके घूमने क्रामथी कर रहे है कोई कह रहे है कि मैंको निकलूंगा लगड़ाख सुन्त निकले में और एंदूस्रे को गाली दे रहे बहुत-बहुत-बहुत-बार-बहुत अंतिन तीसरी चीज़, मैं बार बार कहता हूँ, 2005-2010 में लेक्टरल एक्जामनीशन के लिए एक कानून आया था जिसको मांगजबन्दन की सरकार ने रिफ्यूस कर दिया था, पहले आप समझेए साधीश, साधीश का मत्तब क्या है, साधीश में कोई जाती धर मजब नहीं है, साधीश उद्योपती, पुंजीपती बड़े घराने के लिए, यह नहीं कि राधपूर ब्रह्मन भुमिहार की बातुएं, नहीं, बड़ा घराना, राधपूर, भुमिहार, ब्रह्मन, लाला में भी घरीब हैं, मिडिल क्लास के बच्चे हैं, जो जीनियस हैं, वो भी नहीं है नहीं, दलित, स्टी, और सी, और सी, कभी आप खीमिलियर की चोज करते हैं, लगभग नोपड़ी ख़दम हो गई, नीजी चेत में चले गए आरक्चर, वह सही, आपने मार दिया, पहले सही आरक्चर को खतम करने की साजिस, सुरू से, एस्ती, एस्ती की आर्थिक समाधिक सेच्छिनी, और रोजगार के समाध पर आप मारने की तैयारी, और लेट्रल एक्जामिनिशन, के बगए, परिक्षा के बगए, यूपी एस्ती, ब्पी एस्ती में जिस तरीके से, बैक दर्वादे से, आपने आरक्चर को भी खतम कर द जिसमें 12 OBC, 6 ST, 3 SC, इतने लोग गार हो गए, तो आप तो महा भी हैं ना, जोहें सेग्रेक्री, सेग्रेक्री आप, डिप्ती डिरेक्टर आप सीधा बहा गी, और इसमें पूरा केद्र मिंदू RSS, RSS की ग्यारी साधीज, और जब महा गटबनन की सरकार S.C.O.B.C. के, और आप बच्चों के, इतने वरे घातक, निर्णे के खिलाब थे, जब पनादिकानी निलाया था, तो फिर 2014 के बाद एक कमीटी बनाई आपने, और उस कमीटी के तहट आपने साधिसन एक चीज़ को लट लट करके इसको ओके कर दिया, इसमें किनकिन निता के बच्चे हैं, नरेंदर भाय मुदी जी, और किस-किस लोगों को बचाने के लिए क्या गिया है, और किस-किस ताव को चुपाने के लिए क्या गिया है, ये गलत है, एक तरफ नितीज जी, माधी जी, चिराग जी, चंदा बाभू नैडू जी, और सि है अजय चोटरादी के बेटे डिप्टी सीम का इस जरम में पहर फगर के मां भी मांगेगा तब भी जात गुजद भोट नहीं देगे बिजेपी के साथ ये हाल रह गया नाफका तो आप तिन खईया ही गोसित नहीं होईएगा आप मृत प्राय हो जाईएगा दुस्यत नहीं जीच सकता है मेले में भी उसके माँबाब को मांत रोग स्वा में 32 जाग बोट आया सोचिए ढरिये और दवापना ये नंदर मोगी जी पर लेक्टर लेक्जामलिशन को लिया जाए एस्टी ओविस्टी को खत्मना किया जाए अन्यता वापस लिजिए सिर्फ बोलिये नहीं मिटी मिटी बाद अब चारिकता मतिवाहिए आप लो शरक पर उतरिये एकारिस ता स्योग करिए हमारे साथी एक इस साथी के बंद में स्योग करेंगे और जब करके मिरोध करेंगे बहुत बहुत अन्माद नमस्का तो पप्पु यादम ने गलत करने वाले डॉक्टरों पर बड़ा हमला बोला है और पूरी पूल खूल करके रख दी है कि आईये में उसका स तरीके से जवाब देता है तो फिलाल इस कवर में इतना ही है दर्स नूश के साथ बने रहें और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें धन्नवाद